नमस्कार दोस्तों, Examophobia यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग यूपी पीसीएस पीटी 2021 के मॉडल टेस्ट सीरीज नंबर तीन पर चर्चा करेंगे। अभी तक हम लोग टेस्ट सीरीज नंबर फर्स्ट और सेकंड पे चर्चा कर चुके हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि हम लोग जीएस पेपर के 10 टेस्ट पेपर लगवाएंगे। आज हम लोग तीसरे नंबर के टेस्ट पेपर पर चर्चा करेंगे। इसके साथ ही हम लोग पाँच सी सेट पेपर भी करवाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर पहला है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्तानवे संविधान संशोधन के संबंध में सत्य है? पहला कथन है, इस संशोधन द्वारा सहकारी समिति गठित करने के अधिकार को मौलिक अधिकार बना दिया गया। और दूसरा कथन है, इस संविधान संशोधन द्वारा संविधान में एक नया भाग नाइन बी जोड़ा गया। तो यहाँ पर कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा कथन सत्य है। तो इसका सही जवाब है कि दोनों ही कथन सत्य हैं। सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। सत्तानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2011 द्वारा सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा और संरक्षण प्रदान किया गया। इस संदर्भ में प्रश्नगत दोनों ही कथन सत्य हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, क्षमा आदि की और कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन और परिहार या लघुकरण की राष्ट्रपति की शक्ति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है? तो दूसरे का सही जवाब है बी ऑप्शन, अनुच्छेद बहत्तर के तहत किया गया है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीसरा, निम्नलिखित मूलाधिकारों में कौन सा नागरिकों एवं विदेशियों दोनों को प्राप्त है? पहला है बलात् श्रम एवं अवैध मानव व्यापार के विरुद्ध प्रतिषेध। दूसरा है अल्पसंख्यकों को अपने धर्म के प्रसार हेतु शिक्षण संस्थानों की स्थापना का अधिकार। तीसरा है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। तो कूट के माध्यम से बताइए कि कौन से कथन सही है। तो यहाँ पर पहला और तीसरा कथन सही है, जबकि दूसरा गलत है, क्योंकि अल्पसंख्यकों को अपने धर्म प्रसार हेतु शिक्षण संस्थानों की स्थापना का अधिकार अनुच्छेद तीस केवल नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकार है, जो विदेशियों को प्राप्त नहीं है, इसलिए प्रश्नगत दूसरा कथन गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौथा, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? पहला है अंतर्राज्यीय परिषद एक संवैधानिक संस्था है और दूसरा है क्षेत्रीय परिषदें विधिक संस्थाएं होती हैं। तो यहाँ पर बताना है कि कौन सा कथन सत्य है।
तो यहाँ पर पहला और दूसरा दोनों ही कथन सत्य है। अंतर्राज्यीय परिषद का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद दो में किया गया है, अतः यह एक संवैधानिक संस्था है, जबकि क्षेत्रीय परिषदों का गठन संसद के अधिनियम के प्रावधानों के तहत होता है, अतः ये विधिक संस्थाएँ होती हैं। इस प्रकार दोनों ही कथन सत्य हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांचवा। निम्नलिखित में से किस वर्ष राजनीतिक दलों को सर्वप्रथम संवैधानिक मान्यता प्राप्त हुई थी? तो यहाँ पर पांचवें का सही जवाब है डी ऑप्शन उन्नीस सौ पिचासी में उन्हें संवैधानिक मान्यता प्राप्त हुई थी। यहाँ पर डी ऑप्शन सही जवाब होगा। तो भारतीय संविधान के बावनवें संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ पिचासी में हुआ था, उसके द्वारा भारत में प्रथम बार राजनीतिक दलों को संवैधानिक मान्यता प्राप्त हुई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छठवां, परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार निहित है। तो किसमें निहित है? तो इसका सही जवाब है छठे का ए ऑप्शन, केवल सर्वोच्च न्यायालय में निहित है। ए ऑप्शन सही जवाब है। इसका उल्लेख अनुच्छेद 143 में किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सातवां, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कोड की सहायता से उत्तर दीजिए। पहला कथन है, संविधान सभा अप्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी, जबकि उसका कारण है संविधान सभा के गठन के लिए राज्यों की विधानसभाओं का निर्वाचक मंडल के रूप में उपयोग किया गया था। तो यहाँ पर बताना है कोर्ट के माध्यम से कि कौन सा कथन सत्य है या फिर कथन का कारण जो है सही व्याख्या कर रहा है। तो यहाँ पर सातवें का सही जवाब है ए ऑप्शन, ए तथा आर दोनों ही कथन सत्य हैं तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठवां, निम्नलिखित पर विचार करें। पहला है केंद्र में द्वैध शासन, दूसरा है दूसरा है एक अखिल भारतीय संघ की स्थापना, तीसरा है भारत की राज्य सचिव की परिषद को समाप्त करना। तो उपयुक्त व्यवस्थाओं के संबंध में बताना है कि ये किससे संबंधित है। तो यहाँ पर आठवें का सही जवाब होगा, आठवें का सही जवाब होगा सी ऑप्शन, भारत शासन अधिनियम 1935 से संबंधित है। सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौवां, संविधान सभा द्वारा स्थापित अल्पसंख्यकों हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पर नौवें का सही जवाब होगा बी ऑप्शन, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दसवां, उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीटों की कुल संख्या निम्नलिखित में से किन तीन राज्यों की लोकसभा सीटों की संख्या के योग के बराबर है?
तो यहाँ पर दसवें का सही जवाब होगा ए ऑप्शन महाराष्ट्र, कर्नाटका और हिमाचल प्रदेश। तो बात करें उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटों की संख्या की तो कितनी है? अस्सी है, जबकि महाराष्ट्र में लोकसभा सीटों की संख्या अड़तालीस है, कर्नाटका में अट्ठाईस है और हिमाचल प्रदेश में चार है। तो बताइए इस प्रकार इन तीनों को मिलाने के बाद अस्सी हो जाती हैं, तो सही जवाब होगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, किसने भारतीय संविधान के विस्तृत होने को उसका दुर्गुण और वकीलों का स्वर्ग कहा है? तो यहाँ पर ग्यारहवें का सही जवाब होगा B option Ivor Jennings. B option सही जवाब है। आइवर जेनिंग्स ने भारतीय संविधान के विस्तृत होने को उसका दुर्गुण और वकीलों का स्वर्ग कहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारहवां, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन, राज्यसभा धन विधेयक में संशोधन कर सकती है परंतु अस्वीकार नहीं। वहीं दूसरा कथन है, अनुदान मांगों पर दोनों सदनों में मतदान होता है। तो बताना है कूट के माध्यम से कौन सा कथन सत्य है। तो बारहवें का यहाँ पे सही जवाब है कि ना तो पहला सही है ना तो दूसरा सही है, क्योंकि राज्यसभा चौदह दिनों के भीतर धन विधेयक को अपनी सिफारिशों सहित लोकसभा को लौटा देती है, परंतु लोकसभा राज्यसभा की किसी सिफारिश को मानने या न मानने हेतु स्वतंत्र है। यदि राज्यसभा चौदह दिनों के भीतर धन विधेयक को लोकसभा को वापस नहीं करती है तो उसे उसी रूप में दोनों सदनों द्वारा पारित मान लिया जाएगा। अतः राज्यसभा को धन विधेयक में संशोधन करने या अस्वीकार करने की कोई शक्ति प्राप्त नहीं है। वहीं अनुच्छेद एक सौ तेरह दो के अनुसार अनुदान मांगे लोकसभा में रखी जाएंगी तथा उसे ही उस पर मतदान करने का अधिकार होता है, राज्यसभा को नहीं होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत की संचित निधि किसके नियंत्रणाधीन होती है? भारत की संचित निधि किसके नियंत्रणाधीन होती है? तो यहाँ पर तेरह का सही जवाब क्या होगा? तेरह का यहाँ पे सही जवाब होगा बी ऑप्शन, संसद के नियंत्रणाधीन होती है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। इसका उल्लेख अनुच्छेद दो सौ छाछठ के अंतर्गत किया गया है। यह संसद के नियंत्रणाधीन होती है तथा संचित निधि से कोई भी धनराशि तब तक नहीं निकाली जा सकती जब तक संसद की अनुमति प्राप्त न हो गई हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह है, अनुच्छेद दो सौ सत्ताईस में वर्णित उच्च न्यायालय की अधीनस्थ न्यायालय पर अधीक्षण शक्ति को किस वाद में अनुल्लंघनीय मौलिक ढांचा घोषित किया गया है?
तो यहाँ पर चौदह का सही जवाब है सी ऑप्शन। इसका उल्लेख केशवानंद भारती केस में मिलता है। अनुच्छेद 227 में वर्णित उच्च न्यायालय के अधीनस्थ न्यायालय पर अधीक्षण शक्ति को केशवानंद भारती वाद में अनुल्लंघनीय मौलिक ढांचा घोषित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, राष्ट्रपति अथवा संसद द्वारा राष्ट्रपति शासन के समय बनाया गया कानून राष्ट्रपति शासन समाप्त होने के पश्चात प्रभावी नहीं रहता है। दूसरा कथन है, राष्ट्रपति शासन के समय राष्ट्रपति मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्रिपरिषद को भंग कर देता है। तो यहाँ पे बताना है कि कौन से कथन सत्य है। तो यहाँ पर जो है दूसरा कथन सत्य है, बी ऑप्शन यहाँ पे सही है, जबकि पहला कथन गलत है, क्योंकि राष्ट्रपति शासन का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 356 में किया गया है। राष्ट्रपति या संसद द्वारा राष्ट्रपति शासन की समाप्ति के पश्चात भी उसके द्वारा निर्मित कानून प्रभावी रहता है, इसलिए यहाँ पे पहला कथन गलत हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह। निम्नलिखित में से कौन सी अर्हताएं उपराष्ट्रपति पद हेतु अनिवार्य है? पहला है वह तीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो। दूसरा है वह राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए अहिर हो। तीसरा है सार्वजनिक प्राधिकरण के तहत किसी लाभ के पद पर ना हो। तो इस प्रकार बताना है कि सोलहवें का सही जवाब क्या होगा। तो यहाँ पर सोलहवें का सही जवाब है दूसरा और तीसरा सही है, जबकि यहाँ पर तीस वर्ष नहीं पैंतीस वर्ष आयु होनी चाहिए, तो इसलिए पहला कथन गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय संसद के परिप्रेक्ष्य में शून्यकाल कहा जाता है। तो शून्यकाल किसको कहा जाता है? तो सत्रह का सही जवाब है बी ऑप्शन, प्रश्नकाल के तुरंत बाद का समय शून्यकाल कहलाता है। बी ऑप्शन सही जवाब है। इसका समय बारह बजे से लेकर एक बजे तक होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, राज्य विधान परिषद के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? पहला कथन है यह एक स्थायी सदन है जो कभी भंग नहीं होता है। दूसरा कथन है इसके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष तक का होता है। और तीसरा कथन है इसके एक तिहाई सदस्यों को राज्यपाल द्वारा नामित किया जाता है। तो अठारह का यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन पहला दूसरा सही है, जबकि तीसरा गलत है, क्योंकि राज्य विधान परिषद के एक बटे छः सदस्यों को राज्यपाल द्वारा नामित किया जाता है, ना कि एक तिहाई को, इसलिए बाकी पहला दूसरा सही है और तीसरा गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारत की संसदीय प्रणाली एवं ब्रिटेन की संसदीय प्रणाली में अंतर एक बिंदु है। तो यहाँ पर 19 का सही जवाब होगा बी ऑप्शन, शैडो कैबिनेट है बी ऑप्शन। ब्रिटेन की संसदीय प्रणाली में छाया कैबिनेट यानी शैडो कैबिनेट की व्यवस्था होती है, जो कि विपक्षी पार्टी द्वारा गठित किया जाता है, जबकि भारत में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20। सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सुमेलित करना है और कोट के माध्यम से सही उत्तर चुनना है। एक तरफ विषय है, दूसरी तरफ उनसे संबंधित अनुच्छेद है। तो पहला है व्यक्तियों की अपनी अनुकूल व्यवस्थाओं में कार्य करने हेतु राज्य का प्रवास, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो इसका उल्लेख जो है अनुच्छेद 41 में किया गया है। और बी ऑप्शन में समान कार्य हेतु समान वेतन, इसका उल्लेख अनुच्छेद उनतालीस घ में किया गया है, पहले से मिल जाएगा। और तीसरा है समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता, तो इसका उल्लेख उनतालीस का में है। और प्रबंध में कर्मचारियों को भागीदार बनाना, इसका उल्लेख अनुच्छेद 43 का में है। इस प्रकार से यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के संदर्भ में कौन सा एक कथन असत्य है? तो इसका जो है सी नंबर का कथन असत्य है। यहाँ पर 103 नहीं होगा, 102 है। संशोधन अधिनियम द्वारा इसको संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बाईसवां, धन विधेयक के संदर्भ में असत्य कथन को चुने। तो 22 का असत्य कथन कौन सा है? डी ऑप्शन सही है। इसे संसद का कोई भी सदस्य प्रस्तुत कर सकता है, ये नहीं होगा, जबकि यहाँ पर संविधान के अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है, इसको केवल मंत्री ही प्रस्तुत कर सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23, वे शासन में मूलभूत हैं और विधि बनाने में इन तथ्यों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा। उपयुक्त कथन संविधान के किस भाग से संबंधित है? तो यहाँ पर तेईस का सही जवाब है सी ऑप्शन, राजकीय नीति निर्देशक तत्व से संबंधित है, सी ऑप्शन सही जवाब है। संविधान के अनुच्छेद सैंतीस में यह वर्णित है कि नीति निर्देशक तत्व शासन में मूलभूत है एवं विधि बनाने में इन तथ्यों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौबीस, राज्य लोक सेवा आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि आयोग के सदस्यों की संख्या का निर्धारण राज्यपाल के विवेकाधीन पर है। और दूसरा कथन की बात करें तो दूसरा कथन है राज्यपाल अध्यक्ष एवं सदस्यों की सेवा शर्तों को निर्धारित करते हैं। और तीसरा कथन है, राष्ट्रपति आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों को पद से हटा सकते हैं। तो यहाँ पर 24 का सही जवाब होगा कि तीनों ही कथन सत्य हैं। डी ऑप्शन सही जवाब होगा। संविधान के अनुच्छेद 315 के अंतर्गत संघ के लिए लोक सेवा आयोग तथा राज्यों के लिए राज्य राज्य लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 25, पंचायती राज के संबंध में कौन से कथन सही है? पहला कथन है कि अनुच्छेद 243 डी में सीटों के आरक्षण की व्यवस्था है और दूसरा कथन है कि पंचायतों की शक्तियां एवं कार्य विधानमंडल द्वारा निर्धारित किया जाता है। और तीसरा है ग्यारहवीं अनुसूची के तहत उनतीस विषयों पर कार्य होता है। तो 25 का यहाँ पर राइट आंसर होगा कि तीनों ही कथन सही है पंचायती राज के तहत। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया गया था। इसके प्रश्न में दिए गए तीनों ही कथन सत्य हैं उसके अनुसार। अगला है क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से किस एक आधार पर राष्ट्रपति द्वारा संवैधानिक आपात की घोषणा की जा सकती है? तो 26 का यहाँ पे राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, केंद्र द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करने या उसे प्रभावी बनाने में असफलता के आधार पर। अनुच्छेद 356 के अनुसार जब राज्य का शासन संवैधानिक आधार पर न चलाया जा सका हो तब राष्ट्रपति संवैधानिक आपात की घोषणा करते हैं। संविधान का भाग 18 या अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 आपात उपबंधों से संबंधित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27, संसद केंद्र शासित प्रदेशों के लिए निम्नलिखित में से कौन से विषयों पर कानून बना सकती है? तो यहाँ पर 27 का सही जवाब होगा डी ऑप्शन, संघ, राज्य एवं समवर्ती तीनों सूचियों के विषयों पर कानून बना सकती है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन मूल कर्तव्य नहीं है? तो 28 का यहाँ पे राइट आंसर है सी ऑप्शन, निजी संपत्ति का कुशल प्रबंधन करना मूल कर्तव्य नहीं है। निजी संपत्ति के संदर्भ में कोई मूल कर्तव्य नहीं है। स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुति के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा भाग फोर खाए यानी अनुच्छेद इक्यावन का जोड़कर मूल कर्तव्यों की व्यवस्था की गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतीस, प्रस्तावना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है?
तो उनतीस का यहाँ पे राइट आंसर है ए ऑप्शन, प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। ए ऑप्शन यहाँ पे सही है। प्रस्तावना संविधान का भाग है क्योंकि केशवानंद भारती वाद जो 1973 में हुआ था उसमें प्रस्तावना को संविधान का अंश माना गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीस, निम्नलिखित में से किसे राज्य की कार्यपालिका के अंतर्गत शामिल किया जाता है? पहला है राज्यपाल, दूसरा है मुख्यमंत्री, तीसरा है मंत्रिपरिषद, चौथा है राज्य के महाधिवक्ता, पांचवा है राज्य के मुख्य सचिव। तो यहाँ पर तीस का सही जवाब होगा सी ऑप्शन, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, जबकि राज्य के मुख्य सचिव को राज्य की कार्यपालिका में शामिल नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर इकतीस, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में उल्लिखित है कि भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र व्यापार, वाणिज्य और समागम अबाध होगा? तो यहाँ पर इकतीस का सही जवाब होगा डी ऑप्शन। इसका उल्लेख जो है अनुच्छेद 301 में मिलता है। डी ऑप्शन सही जवाब है। अगला है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड आई के तहत निम्नलिखित में से कौन सहकारी समितियों के निगमन, विनियमन तथा समापन के संबंध में उपबंध निर्मित करने हेतु प्राधिकृत किया गया है? तो यहाँ पर बत्तीस का सही जवाब होगा सी ऑप्शन, राज्य विधानमंडल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग भारत सरकार के कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत कार्यरत नहीं है? तो यहाँ पर सही जवाब है बी ऑप्शन, राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण जो है भारत सरकार की कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत कार्यरत नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? पहला कथन है सभी धन विधेयक वित्त विधेयक की श्रेणी में आते हैं, और दूसरा कथन है यदि कोई विधेयक लोकसभा विघटन होने के कारण छूट जाता है तो संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जा सकती। तो यहाँ पर चौंतीस का सही जवाब होगा डी ऑप्शन। तो यहाँ पर सही जवाब है डी ऑप्शन, ना तो पहला ना तो दूसरा। अगला है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? तो यहाँ पर पैंतीस में देखना है कि संविधान संशोधन के विषय क्या हैं, तो कौन सा सुमेलित है? तो यहाँ पर तीनों ही सुमेलित हैं। एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम वस्तु एवं सेवा कर से संबंधित है, एक सौ तीनवां आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए आरक्षण, निन्यानवा राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग से संबंधित है, इसलिए डी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित समितियों को उनके गठन के कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। अशोक मेहता समिति, अशोक मेहता समिति के बारे में उन्नीस सौ सतहत्तर, जीवे के राव समिति उन्नीस सौ पिचासी, सिंघवी समिति जो है उन्नीस सौ छियासी, बलवंत राय मेहता समिति जो है उन्नीस सौ सत्तावन। तो इस प्रकार यहाँ पे सही जवाब होगा पहला ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतीस। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कोड की सहायता से उत्तर दीजिए। प्रधानमंत्री के परामर्श के अनुसार राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के किसी सदस्य को उप प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकते हैं और इसका कारण है उप प्रधानमंत्री के उत्तरदायित्वों का निर्धारण प्रधानमंत्री का विशेषाधिकार है। तो यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? तो सैंतीस का सही जवाब होगा बी ऑप्शन। ए तथा आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस। निम्नलिखित संवैधानिक संशोधनों में से कौन लोकसभा के सदस्यों की संख्या में वृद्धि करने से संबंधित है? तो यहाँ पर अड़तीस का सही जवाब होगा ए ऑप्शन, सातवां और इकतीसवां। सातवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन द्वारा लोकसभा की सदस्य संख्या 520 निश्चित की गई तथा इकतीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर द्वारा लोकसभा की सदस्य संख्या 545 निश्चित की गई। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतालीस। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा अध्यक्ष संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है? तो इसका उनतालीस का सही जवाब होगा ए ऑप्शन, अनुच्छेद 118 चार के तहत। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चालीस। राष्ट्रपति के चुनाव में निम्नलिखित में से कौन भाग ले सकते हैं? पहला है राज्य विधानसभा, दूसरा है राज्य विधान परिषद, तीसरा है लोकसभा सदस्य, चौथा है राज्यसभा सदस्य। तो यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? पहला, तीसरा, चौथा। पहला, तीसरा और चौथा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतालीस। भारतीय संसद की संप्रभुता प्रतिबंधित है, तो किससे प्रतिबंधित है? तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, सर्वोच्च न्यायालय से। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयालीस। राष्ट्रपति के कार्यकाल का प्रारंभ माना जाता है, तो बयालीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, शपथ ग्रहण के दिन से माना जाता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन वित्त विधेयक के संबंध में सत्य है? पहला है, यह सिर्फ लोकसभा में ही पेश किया जाता है। दूसरा है, यह राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही पेश किया जाता है। तीसरा है, राज्यसभा इसके अस्वीकृत कर सकती है, इसको अस्वीकृत कर सकती है। तो यहाँ पर 43 का सही जवाब होगा डी ऑप्शन, तीनों ही कथन सत्य हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 44, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से उत्तर दीजिए। पहला कथन है, संसद को संघ में नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना करने के लिए विधि बनाने का अधिकार है और इसका कारण है इसके लिए संबंधित विधेयक पर राष्ट्रपति की सिफारिश की आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ पर 44 का राइट आंसर होगा सी ऑप्शन। ए ऑप्शन सही है परंतु आर गलत है। संसद को संघ में नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना करने के लिए विधि बनाने का अधिकार है, इसके लिए संबंधित विधेयक पर राष्ट्रपति की पूर्व सिफारिश आवश्यक होती है। अतः पहला कथन गलत है परंतु दूसरा गलत है, इसका कारण गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत किसी जाति को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल कर सकता है? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन 342 के तहत। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 46, निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? पहला कथन है, राष्ट्रपति आपात की उद्घोषणा युद्ध या बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के वास्तव में घटित होने के पूर्व भी की जा सकती है। और दूसरा कथन है, राष्ट्रपति को आपात की उद्घोषणा के लिए मंत्रिमंडल की लिखित सूचना प्राप्त करना अनिवार्य है। तो यहाँ पर 46 का सही जवाब होगा सी ऑप्शन, दोनों ही कथन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, एस आर बोम्मई बनाम भारत संघवाद का निर्णय मुख्यतः भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित था? तो यहाँ पर सही जवाब है डी ऑप्शन, अनुच्छेद 356 से संबंधित था, यानी राज्यों में राष्ट्रपति शासन से संबंधित था ये वाद। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 48, निम्नलिखित में से किस एक एक्ट या अधिनियम द्वारा प्रांतों में आंशिक उत्तरदायी सरकार को गठन किया गया था? तो यहाँ पर 48 का सही जवाब है A option, the government of India act 1919 के तहत। इसमें कुछ शक्तियां निर्वाचित सरकार को तथा कुछ गवर्नरों को सौंपी गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 49, निम्नलिखित वादों में से किस एक में यह कहा गया है कि पंथ निरपेक्षतावाद एवं संघवाद भारतीय संविधान के मूल लक्षण हैं? तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, केशवानंद भारतीवाद में ये कथन कहे गए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 50, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करना है और कोट की सहायता से सही उत्तर चुनना है। पहला है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण बी आर मेहता समिति द्वारा तीसरे से मिल जाएगा। नगर पंचायत का उल्लेख जो है चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा, पंचायती राज निर्वाचन का उल्लेख तिहत्तरवें में और द्विस्तरीय प्रणाली अशोक मेहता समिति। इस प्रकार से सही जवाब होगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यावन। भारतीय संविधान में संघीय शब्द प्रयुक्त हुआ है। तो भारतीय संविधान में संघीय शब्द कहाँ प्रयुक्त हुआ है? तो इसका सही जवाब है डी ऑप्शन, संविधान में कहीं भी प्रयुक्त नहीं हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बावन। निम्नलिखित में से कौन सी शक्ति राज्य के राज्यपाल को अनुच्छेद 213 के अंतर्गत प्राप्त है? तो बावन का यहाँ पर राइट आंसर है बी ऑप्शन, विधानमंडल की विश्रांति के दौरान अध्यादेश प्रख्यापित करने की। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरपन। मूल अधिकारों की रक्षा हेतु रिटों को जारी करने का अधिकार किसको प्राप्त है? तो यहाँ पर सही जवाब है उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों को प्राप्त है। इस प्रकार से डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद 32 के तहत एवं उच्च न्यायालय अनुच्छेद 226 के तहत दोनों मूल अधिकारों की रक्षा हेतु रिट जारी कर सकते हैं। ये रिट इस प्रकार हो सकती हैं कि बंदी, प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रे-, उत्प्रेषण एवं अधिकार परीक्षा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवन। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला है समान नागरिक संहिता, दूसरा है छोटे परिवार का मानदंड, तीसरा है समान कार्य के लिए समान वेतन, चौथा है प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा। तो उपयुक्त कथनों के आधार पर बताना है कि नीति निर्देशक सिद्धांतों में कौन से कथन सम्मिलित होंगे। तो यहाँ पर चौवन का सही जवाब होगा सी ऑप्शन, पहला और तीसरा जो है सम्मिलित किए जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचपन। एक संसद सदस्य की सीट को रिक्त घोषित किया जा सकता है यदि वह सदन से लगातार कितनी अवधि के लिए अनुपस्थित रहता है। तो पचपन का यहाँ पे राइट आंसर है बी ऑप्शन, दो माह के लिए अनुपस्थित रहता है। संविधान के अनुच्छेद 101(4 के तहत संसद तथा अनुच्छेद 190(4 के तहत राज्य विधानमंडल के किसी सदस्य की सदस्यता समाप्त की जा सकती है यदि वह दो माह की अवधि तक सदन में अनुपस्थित रहे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छप्पन। संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत राष्ट्रपति को प्राप्त क्षमादान की शक्ति है एक, क्या है? तो इसका छप्पन का सही जवाब है एक न्यायिक शक्ति है, यानी सी ऑप्शन सही जवाब है। इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तावन।
भारतीय संविधान सभा की कुल पंद्रह महिला सदस्यों में से एकमात्र मुस्लिम महिला थी, तो कौन थी? तो इसका सही जवाब है बेगम एजाज रसूल थी। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला है साधारण विधेयक, दूसरा है धन विधेयक, तीसरा है संविधान संशोधन विधेयक। उपयुक्त में से किस विधेयक पर संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं है? तो अट्ठावन का यहाँ पे राइट आंसर है बी ऑप्शन, दूसरे और तीसरे पर संयुक्त बैठक का प्रावधान नहीं है, बाकी साधारण विधेयक पर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनसठ, राष्ट्रपति एक अध्यादेश जारी कर सकता है जब उसे समाधान हो जाता है कि तत्काल कार्रवाई की जानी आवश्यक है। तो यहाँ पर उनसठ का सही जवाब है सी ऑप्शन, कोई भी सदन सत्र में नहीं हो। सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। अनुच्छेद 123 के अंतर्गत राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। राष्ट्रपति अध्यादेश तब जारी करता है जब संसद के दोनों सदन सत्र में न हो तथा राष्ट्रपति को यह विश्वास हो जाए कि अविलंब कार्यवाही आवश्यक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर साठ, संसद विधि द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकती है, वह वर्णित किस अनुच्छेद में है? तो इसका उल्लेख अनुच्छेद 231 में किया गया है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकसठ, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और अंत में दिए गए कूट के माध्यम से सही उत्तर चुनिए। कथन दे रखा है कि लोकतंत्र में एक संस्था द्वारा दूसरे पर अंकुश लगाने की व्यवस्था होती है और कारण है विधायिका पर कार्यपालिका का नियंत्रण होता है। तो यहाँ पे बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही जवाब होगा। तो इसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन। ए ऑप्शन सही है परंतु इसका आर जो कारण है वो गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बासठ, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद तेरह के अंतर्गत परिभाषित विधि शब्द में सम्मिलित है? तो यहाँ पर बासठ का सही जवाब है डी ऑप्शन, साधारण विधियां और विधि का बल रखने वाली सामाजिक रूढ़ियां। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरसठ, भारत में राष्ट्रपति वित्तीय आपात की घोषणा करता है जब, कब करता है? तो तिरसठ के यहाँ पे सही जवाब है सी ऑप्शन, जब उसे यह प्रतीत होता है कि देश में वित्तीय स्थायित्व को खतरा है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही जवाब है। इसका उल्लेख अनुच्छेद 360 में किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंसठ, गुवाहाटी उच्च न्यायालय के न्यायिक अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शामिल नहीं है? कौन सा राज्य शामिल नहीं है? तो इसमें सम्मिलित की बात करें तो असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश सम्मिलित है इसमें। तो ए ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब होगा, मेघालय सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंसठ, निम्नलिखित में से कौन से तत्व भारतीय संघात्मक व्यवस्था के एकात्मक चरित्र को प्रकट करते हैं? पहला ऑप्शन है संविधान की लोचशीलता, दूसरा है स्वतंत्र न्यायपालिका, तीसरा है आपातकालीन उपबंध, चौथा है एकल नागरिकता। तो यहाँ पर पैंसठ का सही जवाब होगा सी ऑप्शन, पहला, तीसरा और चौथा, दूसरा नहीं होगा, स्वतंत्र न्यायपालिका इसमें नहीं आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छाछठ, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करना है और कोर्ट की महा और कोर्ट की सहायता से सही उत्तर चुनना है। तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? तो ये जापान से ली गई है, दूसरे से मिल जाएगा। और संसद की संयुक्त बैठक कहाँ से ली गई है? ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, पहले से मिल जाएगा। और सी में है प्रस्तावना में न्याय का आदर्श, ये जो है सोवियत संघ से लिया गया है। और राष्ट्रपति का निर्वाचन पद्धति आयरलैंड से लिया गया है। तो इस प्रकार से यहाँ पे ए ऑप्शन सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सड़सठ, भारत के प्रधानमंत्री के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो प्रधानमंत्री संसद के प्रति उत्तरदायी होता है, यानी सी ऑप्शन सही है, इसमें नहीं लिखा है लेकिन उत्तरदायी होता है। अगला है क्वेश्चन नंबर अड़सठ, निम्नलिखित युगों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो हरियाणा की, हरियाणा का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छियासठ में, मेघालय का उन्नीस सौ बहत्तर में, सिक्किम का उन्नीस सौ पचहत्तर में, जबकि अरुणाचल प्रदेश का उन्नीस सौ अस्सी नहीं उन्नीस सौ सत्तासी में। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, निम्नलिखित में से भारत के संविधान के किस एक अनुच्छेद या अनुसूची का संबंध स्वशासी जिला परिषदों से है? तो यहाँ पर सही जवाब है सी ऑप्शन, छठी अनुसूची का संबंध है इससे। असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम में स्वशासी जिला परिषदों की स्थापना की गई। इसमें 24 सदस्य प्रत्यक्ष रूप से तथा 6 सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तर, निम्नलिखित युगों पर विचार कीजिए।
संघ शासित क्षेत्र अधिनियम कब लागू हुआ? उन्नीस में। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे में। संसद अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ में। सीमांकन अधिनियम 2002 में। तो इस प्रकार से डी ऑप्शन सही जवाब है। सही सुमेल के लिए पूछा गया था तो डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर। भारतीय संघ के राज्यों का पुनर्गठन किया जा सकता है अथवा उनकी सीमाएँ परिवर्तित की जा सकती हैं। तो इकहत्तर का यहाँ पर राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, संसद द्वारा विधान की समान प्रक्रिया में साधारण बहुमत द्वारा किया जा सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बहत्तर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर चुनिए। कथन दे रखा है, भारत को विभक्त राज्यों का अविभाज्य संघ कहा जाता है और इसका कारण है संविधान द्वारा राज्य के अस्तित्व को गारंटी प्रदान नहीं की गई है। तो यहाँ पर बहत्तर का सही जवाब होगा ए ऑप्शन, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिहत्तर। राज्यसभा का सभापति पद ग्रहण करता है। तो यहाँ पर तिहत्तर का सही जवाब है डी ऑप्शन, पदेन। संविधान के अनुच्छेद चौंसठ के अनुसार उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है एवं अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं करेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर। न्यायिक समीक्षा का तात्पर्य क्या है? तो न्यायिक समीक्षा का तात्पर्य कार्यपालिका एवं व्यवस्थापिका दोनों के कार्यों की वैधता की जाँच करना है। ए ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर। निम्नलिखित प्रावधानों में से किसके अंतर्गत प्रत्येक पंचायत में अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है? तो इसकी व्यवस्था 243 घा के तहत की गई है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छिहत्तर। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसकी पदावधि समाप्त होने से पहले हटाया जा सकता है। तो कैसे हटाया जा सकता है? उस रीति एवं उन आधारों पर जिससे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाता है। यानी मुख्य निर्वाचन आयुक्त को अपनी निर्धारित अवधि में काम करने की सुरक्षा है, परंतु मुख्य निर्वाचन को उसके पद से उसी रीति एवं उन्हीं आधारों पर हटाया जा सकता है जिससे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है। अगला है क्वेश्चन नंबर सतहत्तर। मंत्रिमंडल पर संसदीय नियंत्रण के उपायों में निम्नलिखित में से कौन सा एक सम्मिलित नहीं है?
तो इसमें सतहत्तर का सही जवाब बी ऑप्शन, महाभियोग सम्मिलित नहीं है, बी ऑप्शन सही जवाब है। महाभियोग प्रस्ताव द्वारा राष्ट्रपति एवं महा एवं न्यायाधीशों को पद से हटाया जा सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, निम्नलिखित में से किस एक में द्विसदनीय प्रणाली नहीं है? तो कहाँ पर द्विसदनीय प्रणाली नहीं है? तो इसका सही जवाब है चीन में नहीं है, बाकी अमेरिका, भारत और ब्रिटेन में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 79, संसदीय शासन प्रणाली में निम्न में से कौन से वे माध्यम है जिनके द्वारा विधायिका कार्यपालिका को नियंत्रित करती है? पहला ऑप्शन है वित्तीय कटौतियां, दूसरा है स्थगन प्रस्ताव, तीसरा है अविश्वास प्रस्ताव। तो इसका सही जवाब है तीनों ही कथन सही है, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 80, निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? पहला कथन है राज्यसभा एवं लोकसभा दोनों में से चुने जाने हेतु किसी भी नागरिक को न्यूनतम 25 वर्ष की आयु पूर्ण होना आवश्यक है। दूसरा कथन है संसद के किसी भी सदन का सदस्य चुने जाने हेतु व्यक्ति को भारत का नागरिक होना चाहिए। या, तो यहाँ पर दूसरा ही कथन सत्य है, बाकी पहला कथन गलत है, क्योंकि लोकसभा के लिए जो है न्यूनतम वर्ष, न्यूनतम आयु जो है 25 होनी चाहिए, जबकि राज्यसभा के लिए 30 वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यासी, भारतीय संविधान में वर्णित प्रावधानों के तहत कोई व्यक्ति संसद की सदस्यता हेतु अयोग्य होगा यदि वह यदि वह सक्षम न्यायालय द्वारा घोषित मानसिक स्तर पर अस्वस्थ हो या फिर किसी विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा से प्राप्त कर ली हो या फिर भारत सरकार या राज्य सरकार के किसी लाभकारी पद पर कार्यरत हो, यानी तीनों ही कारण सही है, डी ऑप्शन सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयासी, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा कूट के माध्यम से सही उत्तर दीजिए। कथन है मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होंगे। वहीं इसका कारण है भारतीय संसदीय प्रणाली में सरकार का कार्यकाल तभी तक बना रहता है जब तक लोकसभा में उसे बहुमत का विश्वासमत प्राप्त है। तो यहाँ पर बयासी का राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, ए और आर दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या कर रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरासी, निम्नलिखित में से कौन सा भारत शासन अधिनियम 1935 से संबंधित है? तो यहाँ पर पहला है संघीय शासन प्रणाली का प्रारंभ, दूसरा है संघीय न्यायालय का गठन, तीसरा है संघ स्तर पर द्वैध शासन। तो यहाँ पर तिरासी का राइट आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन, पहला, दूसरा और तीसरा तीनों ही सही है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौरासी, भारतीय संविधान में पंचायती राज की स्थापना से संबंधित भाग एवं अनुसूची हैं। तो यहाँ पर इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, भाग नौ है, अनुसूची ग्यारह है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचासी, राज्य वित्त आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? पहला है यह एक संवैधानिक संस्था है। दूसरा है इसका गठन राष्ट्रपति द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष में किया जाता है। तीसरा है इसके गठन का प्रस्ताव यानी प्रावधान अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस आई में वर्णित है। तो यहाँ पर पिचासी का राइट सही जवाब होगा डी ऑप्शन, पहला और तीसरा सही है। राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है। इसका गठन संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस आई में वर्णित है। इसका उद्देश्य पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा करना है। इसका गठन राज्यपाल द्वारा प्रत्येक पाँच साल पर किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियासी, निम्न निम्नलिखित युगों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें छियासी में कार का अधिकार जो है ये जो है सुमेलित नहीं है, तैतालीस नहीं है, यहाँ पे होगा इकतालीस होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तासी, निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में संसद में संयुक्त बैठक का प्रावधान है? तो यहाँ पर सत्तासी का सही जवाब होगा डी ऑप्शन, यदि विधेयक को दूसरे सदन द्वारा अस्वीकृत कर दिया गया हो तब संयुक्त बैठक का प्रावधान है, और यदि दूसरा सदन विधेयक में किए गए संशोधनों को मानने से असहमत हो। और तीसरा कारण है दूसरे सदन द्वारा विधेयक पास किए छः महीने से ज़्यादा हो गया हो, यानी सारे ही कथन सत्य हैं, इसलिए डी ऑप्शन सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा कूट के माध्यम से सही उत्तर दीजिए। कथन है संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण केंद्रीय मंत्रिमंडल तैयार करता है, और इसका कारण है वास्तविक कार्यपालिका शक्ति केंद्रीय मंत्रिमंडल में निहित होती है। तो इस प्रकार से यहाँ पे ए ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या कर रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नवासी, सांसद स्थानीय क्षेत्र विकास योजना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? इस योजना की शुरुआत दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी और यह पूरी तरीके से केंद्र सरकार से सहायता प्राप्त है। और तीसरा है, लोकसभा एवं राज्यसभा के मनोनीत सदस्य इसमें सम्मिलित नहीं किए जाते हैं। तो 89 का यहाँ पे सही जवाब होगा डी ऑप्शन, तीनों ही कथन सत्य हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नब्बे, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? तो नब्बे का यहाँ पे सही जवाब होगा सारे ही कथन सत्य हैं जो दिए हैं, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, भारत का महान्यायवादी संसद की बैठकों में भाग ले सकता है किंतु मत नहीं दे सकता, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका उल्लेख अनुच्छेद अट्ठासी में किया गया है, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बानवे, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, किसी राज्य विधानमंडल के दोनों सदनों में किसी साधारण विधेयक पर गतिरोध की स्थिति में संयुक्त बैठक का प्रावधान होता है। और दूसरा कथन है, विधान परिषद साधारण विधेयक को अधिकतम नब्बे दिनों तक रोक सकती है। इनमें से बताना है कि कौन से कथन सत्य हैं। तो यहाँ पर बानवे का सही जवाब होगा डी ऑप्शन, ना तो पहला सही है ना तो दूसरा सही है, क्योंकि विधान परिषद साधारण विधेयक को अधिकतम चार माह तक रोक सकती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरानवे, निम्न पर विचार करें। पहला है परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार, दूसरा है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, तीसरा है अपीलीय क्षेत्राधिकार। उपयुक्त में से बताना है कि उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार इनमें से कौन सा नहीं है। तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, पहला परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है। इसका उल्लेख अनुच्छेद 143 में किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौरानवे, भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसके अनुसार प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे कि संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई अड़चन न हो? इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो यहाँ पर चौरानवे का सही जवाब होगा बी ऑप्शन, अनुच्छेद दो सौ सत्तावन के अंतर्गत इसका प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचानवे, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो है सर्वोच्च न्यायालय का परामर्शी क्षेत्राधिकार कनाडा से लिया गया है, तो इसमें सी सुमेलित नहीं है, ऑस्ट्रेलिया नहीं होगा, यहाँ पे कनाडा होगा, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियानवे, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य नीति निर्देशक तत्व नहीं है? तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही है, मानव के दुर्व्यापार एवं बलात् श्रम का प्रतिषेध, ए ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तानवे, निम्न युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? तो इसमें से जो सही सुमेलित है, सेवा पर कर का प्रावधान, सेवा पर कर का प्रावधान अट्ठासीवां संविधान संशोधन है, ये जो है सुमेलित है। बाकी जो है ये तीनों सुमेलित नहीं है। अनुसूचित जाति आयोग का गठन 89वां संविधान संशोधन होगा। मेघालय राज्य की स्थापना बाईसवां ना कि अट्ठाईसवां। नगर निगम नगरपालिका की स्थापना चौहत्तरवां ना कि तिहत्तरवां। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे। निम्न पर विचार करें। उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल, मुख्य निर्वाचन आयुक्त। उपयुक्त में से बताना है कि किन की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो इनमें से भारत के राष्ट्रपति द्वारा किन की नियुक्ति की जाती है? दूसरा, तीसरा और चौथे की। उपराष्ट्रपति की नियुक्ति जो है किसके द्वारा की जाती है? तो यहाँ पर उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है, जबकि प्रधानमंत्री, राज्यपाल एवं मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा एक संसद और राज्य विधानमंडल को आकस्मिकता निधि सृजन करने की शक्ति देता है? तो यहाँ पर निन्यानवे का सही जवाब है सी ऑप्शन, अनुच्छेद दो सौ सड़सठ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सौ, निम्नलिखित में से कौन सी रिट प्रशासनिक अधिकारियों के विरुद्ध जारी की जाती है? पहला है परमादेश, दूसरा है अधिकार परीक्षा, तीसरा है बंदी प्रत्यक्षीकरण, चौथा है उत्प्रेषण। तो यहाँ पर सौवें का सही जवाब है बी ऑप्शन, पहला, दूसरा और तीसरा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 101, निम्नलिखित में से कौन एक लोकसभा का सत्रावसान करने के लिए प्राधिकृत है? तो यहाँ पर 101 का सही जवाब है डी ऑप्शन, राष्ट्रपति है, वो भी अनुच्छेद पिचासी के तहत। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 102, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त का पद समकक्ष होता है, किसके समकक्ष होता है? तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के समकक्ष होता है, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 103, भारतीय संविधान में वर्णित संरक्षणात्मक भेदभाव का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है सुरक्षा वंचित समूह को समाज के अन्य वर्गों के साथ बराबरी की स्पर्धा में लाने हेतु किया गया प्रयास। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 104, भारत के संविधान में वर्णित अनुच्छेद 312 के अंतर्गत राज्यसभा को निम्नलिखित में से किस एक के गठन की अनन्य शक्ति है? तो इसका सही जवाब है डी ऑप्शन, नई अखिल भारतीय सेवाओं के गठन की अनन्य शक्ति प्राप्त है और इसका उल्लेख अनुच्छेद 312 में वर्णित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 105, उपराष्ट्रपति पद हेतु वांछित अर्हताओं में से निम्नलिखित में से कौन सी एक सम्मिलित नहीं है? तो 105 का सही जवाब है सी ऑप्शन, वह लोकसभा सदस्य बनने के लिए अहिर हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 106, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा कूट की सहायता से उत्तर दीजिए। पहला कथन है राज्यपाल को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति का अधिकार है। वहीं दूसरा कथन है राज्यपाल विधान परिषद में कुछ सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। तो 106 का यहाँ पे राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, क्योंकि दूसरा सही है पहला गलत है, क्योंकि राज्यपाल को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति का अधिकार नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 107, प्राक्कलन समिति के संदर्भ में कौन से कथन सत्य हैं? पहला कथन है इसमें लोकसभा तथा राज्यसभा दोनों के सदस्य शामिल होते हैं और दूसरा है इसका गठन लोकसभा में बजट प्रस्तुत किए जाने के बाद होता है। तो यहाँ पर 107 का सही जवाब है दूसरा सही है, पहला गलत है, क्योंकि प्राक्कलन समिति संसद की एक स्थायी समिति है जिसका गठन केवल लोकसभा के सदस्यों से होता है, इसलिए यहाँ पर गलत है, क्योंकि राज्यसभा इसमें लिखा है इसलिए यहाँ पे गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108, संविधान के अनुच्छेद 136 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो 108 का सही जवाब है कि इसमें यह विशेष इजाज़त से संबंधित है और इसके माध्यम से उच्चतम न्यायालय में अपील किए जाने का प्रावधान किया गया है और अपील की इजाज़त स्वयं उच्चतम न्यायालय अपने विवेकानुसार प्रदान करता है, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पे सही है कि सारे कथन सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 109, हाँ, तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है। तो यहाँ पर 109 का सही जवाब है ए ऑप्शन सर्वोच्च न्यायालय में है और इसका उल्लेख अनुच्छेद 127 के तहत किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 110, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा कोर्ट की सहायता से उत्तर दीजिए। कथन दे रखा है, कारण दे रखा है। तो कथन है कि बजट की मांगों में कटौती प्रस्ताव पास हो जाने पर भी सरकार के प्रति विश्वास बना रहता है। वहीं कारण है संचित निधि से धन निकालने के लिए विनियोग विधेयक पारित किया जाता है। तो 110 का सही जवाब है डी ऑप्शन, ए गलत है परंतु आर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 111, भारतीय राजव्यवस्था में वरीयता अनुक्रम के आधार पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को निम्नलिखित में से किस केंद्रीय स्तर के पद के समतुल्य माना जाता है? तो 111 का सही जवाब है सी ऑप्शन, संसद के विपक्ष के नेता के समतुल्य माना जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 112, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली एवं पुडुचेरी की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल किया गया है? तो इसका सही जवाब है, इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, सत्तरवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 113, केंद्र स्तर पर नगरीय स्थानीय शासन विषय निम्नलिखित में से किन मंत्रालयों से संबंधित है? पहला ऑप्शन है नगर विकास मंत्रालय, दूसरा है वित्त मंत्रालय, तीसरा है रक्षा मंत्रालय, चौथा है गृह मंत्रालय। तो 113 का सही जवाब है बी ऑप्शन, पहला, तीसरा और चौथा, वित्त मंत्रालय नहीं होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 114 है, निम्न में से कौन सी समिति मूल कर्तव्यों से संबंधित नहीं है? तो इसमें अशोक चंद्रा समिति मूल कर्तव्यों से संबंधित नहीं है, सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 115, भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन सी सम्मिलित होते हैं? तो इनमें से कौन से सम्मिलित होते हैं? तो इसका सही जवाब है बी, संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य सम्मिलित होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 116, राज्यों की विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व किस अनुच्छेद के अंतर्गत वर्णित है? तो ये जो है अनुच्छेद 333 के तहत वर्णित किया गया है। सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 117, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन से संबंधित है? तो यहाँ पर सही जवाब होगा बी ऑप्शन, द्वितीय अनुसूची। जबकि प्रथम अनुसूची की बात करें तो भारतीय संघ एवं राज्य से संबंधित है, और चतुर्थ अनुसूची की बात करें तो राज्यसभा में सीटों के आवंटन से, और छठी अनुसूची की बात करें तो असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्य के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 118, सिद्ध कदाचार और अक्षमता के आधार पर राज्य सूचना आयुक्त को हटाने के लिए राज्यपाल प्रकरण की जांच के लिए किस न्यायालय को संदर्भित करता है? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, उच्चतम न्यायालय को जो है ये प्रस्ताव भेजा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 119, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित कर सही उत्तर देना है कोड की सहायता से। तो राष्ट्रगान 24 जनवरी 1950, प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष डॉक्टर सरदार पटेल, दूसरे से राष्ट्रीय ध्वज 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर के एम मुंशी। तो इस प्रकार से ए ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 120, भारतीय संविधान की उद्देशिका में समाजवादी शब्द जोड़ा गया। तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन जो 1976 में हुआ था, उसमें समाजवादी अखंडता एवं पंथ निरपेक्ष शब्दों को जोड़ा गया था। तो इसका सही जवाब होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में संथानम समिति की सिफारिश पर स्थापित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, केंद्रीय सतर्कता आयोग जो है स्थापित किया गया है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में के संथानम की अध्यक्षता में संथानम समिति द्वारा गठित किया गया था। इस समिति की सिफारिशों के आधार पर केंद्रीय सतर्कता आयोग का गठन हुआ था। ए ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। अगला है क्वेश्चन नंबर 122, राष्ट्रपति पर महाभियोग संबंधी प्रस्ताव की सूचना पर कम से कम कितने सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए? तो इसमें एक चौथाई सदस्यों का हस्ताक्षर होने चाहिए। बी ऑप्शन सही है। इसका उल्लेख अनुच्छेद एक सौ, इसका उल्लेख अनुच्छेद इकसठ में मिलता है। अगला है क्वेश्चन नंबर 123, भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो 123 का सही जवाब है डी ऑप्शन, राज्यसभा में स्थानों का आवंटन, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 124, निम्नलिखित में से किस अनुसूची निम्नलिखित में से किस अनुसूची के तहत राजनीतिक दलों के निर्वाचित सदस्यों की निहितता संबंधी प्रावधान वर्णित है? तो 124 का सही जवाब है सी ऑप्शन, दसवीं अनुसूची में ये वर्णित है। बावनवें संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ पचासी में हुआ था, उसके द्वारा संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़कर दल बदल के आधार पर राजनीतिक दलों के निर्वाचित सदस्यों की निहितता संबंधी प्रावधानों को जोड़ा गया था। अगला है क्वेश्चन नंबर 125, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करना है और कोड के माध्यम से सही उत्तर चुनना है। संविधान का भाग 14 का अधिकरण से संबंधित है। भाग 16 कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध। भाग 20 संविधान संशोधन। भाग 11 संघ एवं राज्यों के मध्य संबंध। इस प्रकार से सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन नंबर 126, आपातकाल लागू होने के बाद लोकसभा का कार्यकाल एक बार में कितने दिनों के लिए बढ़ाया जा सकता है? तो ये जो है तीन सौ पैंसठ दिनों के लिए बढ़ाया जा सकता है, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 127, निम्नलिखित में से कौन सी एक समिति संसद की स्थायी समिति नहीं होती? तो इसका सही जवाब है वित्त मंत्रालय की परामर्शदात्री समिति, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 128, निम्नलिखित में से किस आयोग ने राज्यपाल पद की समाप्ति की अनुशंसा की थी? तो यहाँ पर 128 का सही जवाब है डी ऑप्शन, राजमन्नार आयोग ने राज्यपाल की पद की समाप्ति की अनुशंसा की थी। राजमन्नार आयोग ने राज्यपाल पद की समाप्ति की अनुशंसा की थी। इसका गठन केंद्र राज्य संबंधों में सुधार के लिए 1970 में किया गया था। इसने अवशिष्ट शक्तियां राज्यों को सौंपे जाने का विचार दिया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 129, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कूट की सहायता से उत्तर दीजिए। पहला है कथन, संविधानवाद एक आधुनिक अवधारणा है, वहीं इसका कारण है ये व्यक्तियों की इच्छा का नहीं बल्कि कानून की सर्वोच्चता का प्रतीक है। तो यहाँ पर सही जवाब होगा बी ऑप्शन, ए आर दोनों सही है परंतु आर एक ही सही व्याख्या नहीं कर रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 130, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सर्वोच्च न्यायालय द्वारा संविधान का अनुल्लंघनीय मौलिक ढांचा घोषित किए जाने से संबंधित नहीं है? तो 130 के यहाँ पर राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, अनुच्छेद 245। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 131, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है भारतीय संविधान द्वारा केंद्र तथा राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों का विभाजन दो आधारों पर किया गया, और दूसरा है अनुच्छेद 248 ए के अनुसार संसद संपूर्ण भारतीय राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के लिए विधि बना सकती है, और तीसरा है भारत में केंद्र राज्य संबंधों का आधार 1935 का अधिनियम है। इस प्रकार से यहाँ पे सही जवाब होगा 131 का बी ऑप्शन, पहला और तीसरा सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 132, आर्द्र भूमि के संरक्षण तथा अनुसंधान को मजबूत करने हेतु हाल ही में भारत के प्रथम आर्द्रभूमि संरक्षण एवं प्रबंधन केंद्र की स्थापना की गई। तो ये कहाँ पर की गई है? तो ये चेन्नई में की गई है। ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 133, निम्नलिखित में से कौन हाल ही में गणतंत्र दिवस परेड में भाग लेने वाली भारत की प्रथम महिला फाइटर बनी है? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, भावना कंठ बनी है। सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 134, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स के दूसरे संस्करण का प्रकाशन हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किया गया। और दूसरा कथन है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में इस वर्ष कर्नाटका प्रथम स्थान पर रहा है। तो बताइए इसमें कौन सा कथन सही होगा? तो यहाँ पर केवल दूसरा ऑप्शन सही होगा। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में इस वर्ष कर्नाटका प्रथम स्थान पर रहा है, जबकि इंडिया इनोवेशन इंडेक्स के दूसरे संस्करण का प्रकाशन हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किया गया। ये गलत है क्योंकि नीति आयोग द्वारा किया गया। यहाँ पर पहला गलत है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 135। डेजर्ट नाइट 21 वायु सैन्याभ्यास का आयोजन भारत एवं किस देश की वायुसेना के मध्य हाल ही में किया गया? तो बताइए इसका सही जवाब। तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, भारत और फ्रांस के मध्य किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 136, निम्नलिखित में से किन्हें हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है B option, R S Sharma को नियुक्त किया गया है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 137, हाल ही में मनाए गए राष्ट्रीय बालिका दिवस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन है यह महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की पहल है, और दूसरा है यह दिवस पहली बार वर्ष 2008 में मनाया गया था, और तीसरा है 24 जनवरी 2021 को यह पूरे देश में मनाया गया था। तो इसका सही जवाब क्या होगा? यहाँ पे 2008 नहीं होगा, 2009 में पहली बार मनाया गया था, तो दूसरा गलत है, पहला और तीसरा सही है, जो है ए ऑप्शन सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 138, वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2021 का प्रकाशन हाल ही में किया गया, किसके द्वारा किया गया है? तो इसका सही जवाब है विश्व आर्थिक मंच द्वारा इसका जो है प्रकाशन किया गया हाल ही में। बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, कोविड 19 महामारी पर जागरूकता फैलाने के लिए हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा आयुष संवाद अभियान की शुरुआत की गई है? तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, आयुष मंत्रालय द्वारा इस अभियान की शुरुआत की गई है। ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 140। जनवरी 2021 में निम्नलिखित में से किन शहरों के मध्य देश की पहली एयर टैक्सी सेवा की शुरुआत की गई है? तो एयर टैक्सी की शुरुआत किन शहरों के मध्य की गई है ये बताना है आपको। तो इसका सही जवाब है फर्स्ट एयर टैक्सी की शुरुआत कहाँ पे हुई है? चंडीगढ़ से हिसार के मध्य। बी ऑप्शन सही जवाब है। और इसका उद्घाटन हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर ने किया था 14 जनवरी 2021 को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 141। जनवरी 2021 में हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2021 जारी किया गया, इसके संबंध में कौन से कथन सत्य हैं? तो पहला कथन है, इस सूचकांक में सिंगापुर के पासपोर्ट को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है और भारत का इस सूचकांक में पिचासवां स्थान है। तो यहाँ पर केवल दूसरा कथन सत्य होगा कि भारत इस सूचकांक में पिचासवां स्थान पर है, जबकि सिंगापुर यहाँ पर सेकेंड पायदान पर है, पहले पायदान पर जापान है। तो यहाँ पर पहला कथन तो गलत हो जाएगा, दूसरा सही हो जाएगा, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 142। निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? यदि राज्यसभा राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व का घोषित करे तो संसद उस पर कानून बना सकती है। और दूसरा कथन है, ऐसी विधि अधिकतम एक वर्ष तक प्रभावी होगी। तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, पहला और दूसरा दोनों ही सही हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 148। जिला न्यायाधीश पद पर नियुक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सी योग्यताएं होनी चाहिए? पहला है, वह केंद्र या राज्य सरकार में किसी सरकारी सेवा में कार्यरत न हो। दूसरा, उसे कम से कम सात वर्ष का अधिवक्ता अनुभव हो। तीसरा है, उच्च न्यायालय ने उसकी नियुक्ति की सिफारिश की हो। ये तीनों ही होनी चाहिए, इसलिए डी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अधिनियम कब लागू किया गया था? तो ये लागू किया गया था 1989 में। डी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 150 और आज के प्रैक्टिस पेपर का अंतिम क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद गांधीवादी विचारधारा से संबंधित नहीं है?
तो इसका सही जवाब है डी ऑप्शन, अनुच्छेद इक्यावन गांधीवादी विचारा से, विचारधारा से संबंधित नहीं है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब होगा। इसी के साथ ही यूपी पीसीएस पीटी 2021 का प्रैक्टिस पेपर नंबर तीसरा यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you for watching Examophobia YouTube channel.
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।